Hello friends, welcome back in YCP English Mantra. दोस्तों, आज आपको हम इस वीडियो में सिखाने वाले हैं एक और advance structure. तो आइए देखते हैं वो advance structure क्या है। कभी-कभी हमें अपने डेली लाइफ में इस प्रकार के सेंटेंसेस बोलने होते हैं जैसे वो सब तो ठीक है लेकिन उसने मुझसे बात नहीं की, वो सब तो ठीक है लेकिन मैं नहीं आऊँगा, वो सब तो ठीक है लेकिन उसे नौकरी कैसे मिली। तो जब बोलने होते हैं आपको ऐसे सेंटेंसेस जहाँ पर कहा जाए वो सब तो ठीक है, तो वहाँ पर हम जिस advance structure का यूज करते हैं वो है thats all right. इसका हिंदी मीनिंग होता है वो सब तो ठीक है। आइए इसका रूल देखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे thats all right, इसके बाद बट लिखेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स हमारा सेंटेंस आएगा और सेंटेंस जो होगा वो बोलने के अकॉर्डिंग किसी भी टेंस में हो सकता है। तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छे से समझ लेते हैं। वो सब तो ठीक है लेकिन मैं नहीं आऊँगा। That's all right but I will not come. That's all right but I will not come. वो सब तो ठीक है लेकिन तुम क्या करोगे। That's all right but what will you do. That's all right but what will you do. वो सब तो ठीक है लेकिन वह नहीं आया। That's all right but he did not come. That's all right but he did not come. वो सब तो ठीक है लेकिन तुम कहाँ गए थे। That's all right but where had you gone. That's all right but where had you gone. वो सब तो ठीक है लेकिन उसे नौकरी कैसे मिली। That's all right but how did she get the job. That's all right but how did she get the job. वो सब तो ठीक है लेकिन उसने मुझसे बात नहीं की। That's all right but he did not talk to me. That's all right but he did not talk to me. That's it friends, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो आइए करते हैं आपसे क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन है आपसे, वो सब तो ठीक है लेकिन तुम पैसे कमाने कहाँ जाओगे। तो फ्रेंड्स इस सेंटेंस का ट्रांसलेशन क्या होगा आप सभी लोग कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट हमें मोटिवेशन देता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। Till then bye bye, take care, keep learning, keep practicing.